नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। देश के कई हिस्सों में कोरोना वायरस ने फिर से कहर बरपाना शुरू कर दिया है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण ने केंद्र सरकार के साथ ही राज्य सरकारों की चिंता को बढ़ा दिया है और इसीलिए देश में एक बार फिर से होली के त्योहार से पहले कोरोना की पाबंदियां लौट आई हैं और बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को राज्य के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक बुलानी पड़ी है। देखिए ये रिपोर्ट। देश में फिर तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मामले, बढ़ते मामलों ने बढ़ाई हर किसी की चिंता। pm modi ने कल फिर बुलाई बैठक, राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ हालात पर करेंगे चर्चा। साल 2021 की शुरुआत कोरोना के बाद हालात सामान्य होने के साथ हुई थी। हर किसी ने सोचा था कि पिछले साल जो कोरोना का रौद्र रूप सबने देखा उससे निजात पा ली जाएगी, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि फिर मार्च का महीना है और फिर से एक बार कोरोना तेजी से बढ़ रहा है और फिर से हालात कई राज्यों में Lockdown, नाइट कर्फ्यू जैसे हो गए हैं। जी हां, कोरोना महामारी के नए मामलों ने एक बार फिर कई राज्यों में सिर उठा लिया है। लगातार नए केस में बढ़ोतरी देखी जा रही है। यही वजह है कि मार्च के 15 दिनों में ही नए मामलों की संख्या दुगनी हो गई है। देश में पिछले 24 घंटों में 24,000 से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए। वहीं इस महामारी से कल 131 लोगों की जान चली गई। कल 26,000 से ज्यादा मामले सामने आए थे। देश में अब तक 3 करोड़ 29 लाख से ज्यादा वैक्सीन की डोज भी लगाई जा चुकी है। Maharashtra में हालात बुरे। देश के आधे से ज्यादा कोरोना मामले Maharashtra में हैं। पिछले 24 घंटे में 15,051 नए मामले सामने आए। राज्य में संक्रमण के मामले 23,29,464 हैं। 24 घंटे में 48 लोगों की जान गई। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 मार्च को मुख्यमंत्रियों की वर्चुअल बैठक बुलाई है। दिन में 11 बजे से ये वर्चुअल मीटिंग होगी। इस दौरान मुख्यमंत्रियों से कोरोना के प्रभावी प्रबंधन और वैक्सीनेशन पर भी चर्चा की जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इससे पहले ही कोरोना काल में कई बार मुख्यमंत्रियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए चर्चा कर वैश्विक महामारी की रोकथाम की रणनीति बना चुके हैं। बताया जा रहा है कि 17 मार्च को होने वाली बैठक में सभी राज्यों से वहां के हालात के बारे में जानकारी लेने के साथ सुझाव भी लिए जाएंगे। राज्यों से आए सुझाव के आधार पर ही कोरोना को फिर से बढ़ने से रोकने की रणनीति बनाई जाएगी। हैरान करने वाली बात यह है कि होली का त्योहार आने वाला है और ऐसे में कोरोना के बढ़ते मामले राज्य सरकारों के लिए मुश्किल बने हुए हैं। Maharashtra, पंजाब, कर्नाटक, गुजरात और तमिलनाडु में बढ़ते संक्रमण ने चिंता एक बार फिर से बढ़ा दी है।
क्योंकि देश में 70 से ज्यादा फीसदी नए मामले इन्हीं 5 राज्यों से पाए गए हैं। 85 दिनों के बाद देश में 26,291 नए मामले सामने आए हैं, जबकि एक दिन में 118 लोगों की मौत हुई है। इससे पहले 20 दिसंबर को 26,624 केस पाए गए थे। इनमें से Maharashtra में 16,620, केरल में 1,792 और पंजाब में 1,492 मामले शामिल हैं। तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा और गुजरात में भी संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। मौजूदा वक्त में देश में संक्रमितों का आंकड़ा बढ़कर 1,13,85,000 को पार कर गया है। ऐसे में कल pm modi की राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक में क्या फैसला लिया जाता है, ये देखने वाली बात होगी। Bureau report, news world India.
इस खबर में इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए न्यूज़ वर्ल्ड इंडिया।